Jeevan Utsah news की आज दिन भर की 10 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है।
प्रतिनियुक्ति से लौटे आईएएस अधिकारी डॉक्टर अभिषेक जैन प्रदेश के नए शिक्षा सचिव बनाए गए हैं। सोमवार को कार्मिक विभाग की ओर से इस संदर्भ में अधिसूचना जारी कर दी गई है। डॉक्टर जैन को सूचना प्रौद्योगिकी विभाग भी सौंपा गया है। आर डी धीमान होंगे नए मुख्य सूचना आयुक्त, बैठक में हुआ फैसला। हिमाचल प्रदेश सरकार ने मुख्य सचिव आर डी धीमान को मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त करने का फैसला लिया है। मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति को लेकर मंगलवार सुबह पीटर हॉफ में आयोजित बैठक में यह फैसला लिया गया है। बैठक में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर और डिप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री मौजूद रहे। कर्मचारी चयन आयोग पर की गई सरकार की कार्रवाई से अभ्यर्थी खुश, अभ्यर्थी बोले भर्तियों को न किया जाए रद्द। पेपर लीक होने के बाद सरकार ने हमीरपुर कर्मचारी आयोग की फंक्शनिंग को सस्पेंड कर दिया है और भर्तियों पर भी रोक लगा दी है। सरकार के इस निर्णय से एग्जाम की तैयारियां कर रहे और एग्जाम पास कर चुके अभ्यर्थी काफी खुश है, लेकिन दूसरी तरफ पेपर रद्द न हो इसकी चिंता भी सता रही है। अभ्यर्थियों ने शिमला सचिवालय पहुंचकर सीएम से परीक्षाओं को रद्द न करने की गुहार लगाई है। प्री प्राइमरी शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण शिविर आयोजित, नाहन में दिया जा रहा पाँच दिवसीय प्रशिक्षण। जिला मुख्यालय नाहन में आज प्री प्राइमरी शिक्षकों के लिए पाँच दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का शुभारंभ हुआ। इस प्रशिक्षण शिविर में बावन शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। जिला परियोजना अधिकारी ऋषिपाल शर्मा ने बताया कि इस प्रशिक्षण शिविर में पाँच दिनों तक इन शिक्षकों को बताया जाएगा कि कैसे प्री प्राइमरी स्कूलों में टीएलएम और प्लेवे मटीरियल के जरिए बच्चों को कैसे पढ़ाया जा सकता है। सीमेंट प्लांट बंद होने से बारह दिन से खड़े हैं ट्रक, दस करोड़ का हो गया नुकसान। हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में बरमाणा सीमेंट प्लांट बंद होने से बारह दिन से ट्रक सड़क किनारे खड़े हैं। इससे ऑपरेटरों को करीब दस करोड़ का नुकसान हो चुका है। सोमवार को ट्रक ऑपरेटरों ने एक बार फिर बरमाणा में बीटीटीएस भवन के परिसर में बैठक की और अदानी समूह के खिलाफ रोष जताया। बैठक की अध्यक्षता बीडीटीएस के प्रधान राकेश ठाकुर ने की। पांवटा साहिब गोलीकांड मामले में पांच और गिरफ्तारियां। सीमावर्ती क्षेत्र पांवटा साहिब के भूपपुर में इक्कीस दिसंबर को एक शख्स पर गोली भी चलाई गई थी। वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी मौके से फरार हो गए थे। मामले में कार्रवाई करते हुए पुलिस ने तीन लोगों को पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया था और अब पांच और गिरफ्तारियां हुई है। एसपी सिरमौर रमन कुमार मीणा ने बताया कि अब गिरफ्त में आए पांच आरोपी तीस दिसंबर तक पुलिस हिरासत में है और उनसे लगातार पूछताछ की जा रही है।
विक्रम ठाकुर का डीसी कार्यालय शिमला के बाहर फूंका पुतला, युवा कांग्रेस ने कहा महिलाओं का अपमान नहीं सहेंगे। विक्रम ठाकुर के कार्यकर्ताओं द्वारा प्रदर्शन में मुख्यमंत्री व उनकी पत्नी टिप्पणी मामला मामला थमने का नाम नहीं ले रहा। युवा कांग्रेस ने शिमला उपायुक्त कार्यालय के बाहर किया प्रदर्शन और विक्रम ठाकुर का पुतला फूंका। युवा कांग्रेस ने कहा महिलाओं का अपमान नहीं सहेंगे। युवा कांग्रेस ने कहा यह मामला तब तक नहीं थमेगा जब तक विक्रम ठाकुर सार्वजनिक माफी नहीं मांग लेते। नाहन के मुख्य बाजारों में प्रतिबंधित पॉलीथीन सिंगल यूज प्लास्टिक पर कार्रवाई। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एवं नगर परिषद नाहन की टीम ने संयुक्त रूप से आज शहर के मुख्य बाजार का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान प्रतिबंधित सिंगल यूज प्लास्टिक व पॉलीथीन समेत कोटपा अधिनियम का उल्लंघन कर तंबाकू उत्पाद बेचने वाले दुकानदारों की जांच करते हुए चालान काटे गए। मनाली के विशिष्ट मंदिर के पास एक टेंपो ट्रेवलर में लगी आग, सभी यात्री सुरक्षित। हिमाचल प्रदेश की पर्यटन नगरी मनाली में एक बड़ा हादसा सामने आया। यह हादसा मनाली के पास विशिष्ट मंदिर के नजदीक हुआ, जहां पर एक टेंपो ट्रेवलर में अचानक आग लग गई। हालांकि सूत्रों से जानकारी मिली है कि आग पर काबू पा लिया गया है। टेंपो में सवार सभी पर्यटक सुरक्षित हैं। यह सभी लोग विशिष्ट मंदिर से दर्शन करके वापस आ रहे थे। हिमाचल में दो दिन बारिश बर्फबारी, शीतलहर बढ़ी। हिमाचल प्रदेश के कई भागों में दो दिन बारिश बर्फबारी की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश में 28 दिसंबर तक मौसम साफ रहेगा। उनतीस और 30 दिसंबर को ऊंचाई वाले कई भागों में बर्फबारी के आसार है, जबकि मध्य पर्वतीय व मैदानी भागों में बारिश होने की संभावना है। विभाग में निचले व मैदानी कुछ क्षेत्रों में शीतलहर चलने और सुबह शाम धुंध छाए रहने का येलो अलर्ट जारी किया है।